बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले Crispy और Kurkure aloo ke roll. सिर्फ तीन आलू से हमारे तीस के करीब रोल बनकर तैयार होते हैं। बहुत ही आसानी से बनने वाले इस AlooRoll पर ना ही कोई घोल लगाने की ज़रूरत है और ना ही ब्रेड क्रम्स लगाने की ज़रूरत। हमने ऐसे तरीके से इस रोल को बनाया है कि डायरेक्ट ही इसे फ्राई करोगे ना तो भी रोल हमारे फटेंगे भी नहीं और Crispy करारे बनकर तैयार होंगे। तो चलिए टेस्टी और मज़ेदार से AlooRoll को किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं।
रोल बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे चावल। तो यहाँ पर मैंने एक कप चावल ली हूँ। ये घर के नॉर्मल चावल है, आप जो भी घर के चावल खाते हो तो वो चावल ले सकते हो। चावल को अच्छी तरह से कपड़े से साफ़ कर लेना है ताकि इसमें कुछ भी पाउडर वगैरह हो तो वो निकल जाए। तो गैस पे मैंने एक पैन रखी हूँ, इसमें चावल को डाल देते हैं। चावल को सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए ही भूनना है हमें, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। तो गैस की फ्लेम मीडियम रखकर इसे भून लेते हैं। देखिए चावल को हम यहाँ पर थोड़ा सा भून कर लेंगे ना तो उससे नाश्ते में टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और चावल जब हम पीसेंगे तो आसानी से पीस जाएंगे। दो से तीन मिनट तक मैंने चावल को भून ली हूँ। अब गैस बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल कर हल्का सा ठंडा कर लेंगे। चावल यहाँ पर हमारे ठंडे हो चुके हैं। अब इसे मिक्सर जार में डालकर पीस लेते हैं और इसका पाउडर बना लेते हैं। तो पानी डाले बिना ही इसका अच्छा सा पाउडर बना लेना है। ये देखिए चावल को मैंने पाउडर की तरह पीस ली हूँ, इसे निकाल लेते हैं हम। तो ये इंस्टेंट हमारा चावल का आटा तैयार है। तो देखिए आप इस तरह से ज़्यादा बनाकर रख सकते हो और कभी भी कोई भी तरह के पकोड़े वगैरह बना रहे हो ना तो ये दो से तीन चम्मच चावल का आटा आप डाल दोगे ना पकोड़ों में तो आपके पकोड़े बहुत ही ज़्यादा Crispy बन जाते हैं। और आज जो हम आलू के साथ इसके रोल बना रहे हैं ना उसकी वजह से तो ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है, रोल बहुत ही Crispy करारे बनते हैं। तो अब ये चावल के आटे को हम साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने तीन मीडियम साइज़ के कच्चे आलू ली हूँ और इसका छिलका निकाल ली हूँ। हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो इस तरह का ग्रेटर ले ली हूँ, जो बारीक वाला होता है उससे हम अच्छा से इसे ग्रेट कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से एकदम बारीक इसे ग्रेट कर लेना है। इस तरह से तीनों आलू को मैं ग्रेट कर लूँगी और इसे पानी में डाल दूँगी ताकि ये काले ना पड़े।
तीनों आलू को मैंने अच्छे से कद्दूकस कर ली हूँ और आप देख सकते हो कि कच्चे आलू में काफ़ी सारा स्टार्च होता है, तो इसीलिए हमें दो से तीन बार आलू को अच्छी तरह से धो लेना है ताकि इसमें से सारा स्टार्च निकल जाए। आलू को देखिए अच्छे से धो ली हूँ मैंने और जाली वाले बर्तन में रख दी हूँ। अब रोल बनाने के लिए गैस पे एक कढ़ाई रखी हूँ, उसमें डालेंगे हम एक चम्मच तेल। बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं, बस एक चम्मच तेल अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तेल गर्म हो गया है, इसमें थोड़ी सी हम राई के दाने डालेंगे और इसे अच्छे से तड़कने देंगे। साथ ही में एक चम्मच ज़ीरा भी डाल देते हैं। ज़ीरा और राई यहाँ पर अच्छे से तड़क गई है। गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे और इस टाइम डालेंगे हम तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई। तो आगे भी हम मिर्च डालने वाले हैं कुटी हुई, तो उस हिसाब से डालें। डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा है, इसे भी कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हो। तो अदरक और हरी मिर्च को डाल देते हैं और थोड़ा सा इसे भी भून लेते हैं, तो इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अदरक हरी मिर्च भून चुकी है, अब इसमें डालेंगे हम पानी। तो यहाँ पर मैं पानी डाल रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो ग्लास मैंने पानी ले ली हूँ। अब डाल देंगे हम इसमें आलू, जो हमने आलू को कद्दूकस करके रखा है। तो देखिए इस तरह से आलू जब क्रश करके लेते हैं ना हम, तो आलू को उबालने की भी झंझट नहीं रहती है। इसी पानी में हम आलू को डाल देते हैं ना, तो आलू अच्छे से नरम हो जाते हैं। नाश्ते में टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और क्वांटिटी भी बढ़ जाती है हमारे रोल की। साथ ही में डालेंगे हम नमक टेस्ट के हिसाब से, और यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया है तो ये भी डाल देते हैं, इसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। थोड़ा बहुत पानी ज़्यादा भी हो जाएगा तो कोई बात नहीं, हम इसे सुखा लेंगे अच्छे से, इसे मिला देते हैं। तो थोड़ा पानी मुझे कम लग रहा है क्योंकि अभी इसमें हम चावल का आटा भी डालने वाले हैं, तो आधा गिलास पानी में और डाल देती हूँ। तो इस गिलास के नाप से मैंने ढाई गिलास पानी डाल दी हूँ। अब इसे ढक देंगे और पानी में अच्छा सा उबाल आने देते हैं, वहाँ तक आलू भी हमारे नरम हो जाएंगे। दो से तीन मिनट हो गई है। ये देखिए पानी में अच्छा सा उबाल आ गया है और ये पानी में अच्छा सा हरे धनिए और हमने ज़ीरा वगैरह डाला है, अदरक, उसका फ्लेवर अच्छा सा आ जाता है। तो पानी में उबाल आ जाए उसके बाद ही हमें चावल का आटा डालना है। तो चावल का आटा डालने से पहले हमें गैस की फ्लेम धीमी कर देनी है। ये जो चावल हमने पीस कर रखे हैं उसे धीरे धीरे करके हम डालते जाएंगे और चम्मच की मदद से इसे मिलाते जाना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े।
अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। इस तरह से चावल का आटा भी हमारा कच्चा नहीं रहता है और जो हम रोल बना रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा Crispy बनते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दी हूँ। अब इसे ढक देंगे और गैस की फ्लेम धीमी करके हम तीन से चार मिनट के लिए इसे पकने देते हैं। तीन से चार मिनट हो गए हैं और देखिए आटा हमारा कितनी अच्छी तरह से फूल चुका है। बस इसी तरह से हमें इसका आटा चाहिए था। तो हमने जितना पानी डाला था वो भी पूरी तरह से सूख चुका है। चावल का आटा इसमें डाला था वो भी पक चुका है। आलू भी अच्छी तरह से पक चुके हैं। तो अगर आपका इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा हो तो आपने पूरी तरह से इसे सुखा लेना है। अब हम गैस बंद कर देते हैं और इसे एक बर्तन में निकाल कर पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे। फिर उसके बाद इसके हम रोल बनाएंगे। यहाँ पर आलू और आटे का मिक्सर हमारा ठंडा हो गया है। इसमें अब कुछ सब्जियाँ डालेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए मैंने आधा कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी ली हूँ, बिल्कुल बारीक काट के लेना है। और यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया भी ली हूँ, एक प्याज को बारीक काट कर ली हूँ। इसके अलावा आप चाहे तो इसमें गाजर भी डाल सकते हो, हरे मटर भी डाल सकते हो, या आपको जो भी सब्जियाँ पसंद हो, बच्चे खाते हो तो वो सब्जियाँ आप डाल सकते हो। अब इसमें कुछ और मसाले डालेंगे जिससे ये रोल हमारे और भी ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो एक चम्मच फुल भर के कुटी हुई लाल मिर्च ली हूँ मैंने, और आधा चम्मच है दरदरी कुटी हुई काली मिर्चें, आधा चम्मच है चाट मसाला, इससे चटपटा सा फ्लेवर आएगा तो ये डाल देते हैं। इस टाइम पर आपको अगर नमक कम लगे तो टेस्ट करके आप नमक थोड़ा डाल सकते हो। मैंने इसे चेक कर ली हूँ तो थोड़ा सा नमक कम लग रहा है तो मैं नमक भी डाल देती हूँ इसमें। रोल बनाने से पहले ही आपको नमक और मिर्च इसमें चेक कर लेना है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो जिस तरह से हम इसका आटा गूंदते हैं उस तरह से आटा गूंद लेना है। हाथों पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा ली हूँ और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। बच्चों को बहुत ही पसंद आता है इस तरह का नाश्ता। सिर्फ दस मिनट में बनके तैयार हो जाता है। पहले से ही आपने चावल को पीस कर रखा हो तो झटपट बनके तैयार भी हो जाता है। टिफ़िन बॉक्स में भी ये रोल बनाकर आप बच्चों को दे सकते हो। कोई मेहमान अचानक से आ गया हो तो चाय के साथ भी ये रोल बना सकते हो। अच्छे से मिक्स कर ली हूँ मैंने। अब रोल बनाने के लिए हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और छोटे बड़े रोल जिस तरह से आपको बनाना है उस तरह से आप इसके रोल बना सकते हो। पहले इस तरह से गोल कर लेंगे और फिर सिलेंडर की तरह इसके रोल बना लेंगे। आप जिस तरह का इसका शेप देना चाहते हो उस तरह से इसका शेप दे सकते हो।
इधर से इस तरह से दबा देंगे और इधर से भी थोड़ा दबा देंगे। दोनों किनारों पर इस तरह से हम थोड़ा सा दबा देंगे और फ्लैट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये रोल हमारे बनकर तैयार होते हैं। आप छोटे बड़े जिस तरह से बनाना चाहते हो उस तरह से बना सकते हो। तो इसी तरह से बाकी सारे रोल बनाकर मैं तैयार कर लेती हूँ। एक और बना के दिखा देती हूँ। आटा पूरी तरह से ठंडा हो जाए तभी इसके रोल बनाना है, तो चिपकते भी नहीं है। आटे को हमने पकाया उस टाइम पर अच्छे से आपको आटे को सुखा लेना है, वरना आटा ज़्यादा ढीला रह जाएगा तो रोल बनाने में थोड़ी मुश्किल आएगी। फिर भी अगर आपको आगे बनाने में दिक्कत हो रही हो तो दो से तीन चम्मच आप चावल का आटा इसमें डाल सकते हो, या तो फिर ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हो। ये देखिए इस तरह से किनारी को थोड़ा सा दबा देंगे और फ्लैट कर लेंगे चपटा। बच्चों को इस तरह से रोल वाला शेप बहुत पसंद आता है, फिर भी आप चाहे तो कोई भी तरह का इसका शेप दे सकते हो। तो इसी तरह से सारे रोल बनाकर रख लेती हूँ मैं। सिर्फ एक कप चावल और तीन आलू से हमारे तीस के करीब रोल बनकर तैयार हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने सभी रोल बना ली हूँ। अब बस इसे हमें फ्राई करना है। इस तरह से पहले ही हम बना कर रख लेते हैं तो फ्राई करने में भी आसानी हो जाती है। और इसके ऊपर ना ही हमें मैदे का घोल लगाना है, ना ही ब्रेड क्रम्स लगाना है, बहुत ही आसानी से ये Crispy करारे फ्राई हो जाते। तो चलिए अभी से हम फ्राई कर लेते हैं। रोल को फ्राई करने के लिए एक पैन में मैंने तेल अच्छे से गर्म कर ली हूँ। एक एक रोल डालते जाएंगे हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और मीडियम फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है। पहले एक मिनट इसे ऐसे ही फ्राई होने देंगे। जब ये अच्छे से अपना शेप पकड़ लेगा उसके बाद ही इसे उलट पलट कर अच्छा सा Crispy होने तक फ्राई करना है। एक मिनट हो गया है, इसे पलट लेते हैं हम। आलू और चावल का आटा तो इसमें अच्छी तरह से पका हुआ है, बस ऊपर की जो लेयर है रोल की उसे ही हमें अच्छा सा Crispy करना है। तो गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पर। रोल को उलटते पलटते फ्राई करना है क्योंकि गोल गोल होते हैं ना, तो सब तरफ से अच्छा सा सुनहरी कलर हो जाए और अच्छे से Crispy हो जाए, इसीलिए यहाँ पर रोल हमारे फ्राई हो गए हैं। इसे निकाल लेते हैं हम। आलू को और चावल के आटे को हमने पका कर लिया है ना, जिसकी वजह से तेल अंदर तक बिल्कुल भी नहीं जाता है। माशाल्लाह टेक्सचर देखिए आप कितना बढ़िया दिख रहा है, दिखने में ही पता चल रहा है कि कितने ज़्यादा Crispy करारे बने हैं ये। एक्स्ट्रा का ऑयल इस तरह से हम झटक लेंगे। ये देखिए इसकी आवाज़ सुनिए कितने ज़्यादा Crispy बने हैं। इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं हम। माशाल्लाह कितनी अच्छी आवाज़ आई है इसके, क्योंकि ये पहले से ही चावल और आलू के हैं तो बहुत ही ज़्यादा Crispy बनते हैं। एक बार इसकी आवाज़ फिर से सुना देती हूँ मैं आपको। ये देखिए माशाल्लाह, देखिए कितने Crispy बने हैं। इस तरह से ये गर्मा गर्म रोल आप बच्चों को बना कर दोगे जब बच्चे स्कूल से आते हैं उस टाइम पर, तो बच्चे भी खुश हो जाएंगे। कोई मेहमान आया हो तो भी झटपट आप इसे बना कर दे सकते हो, या फिर बारिश का मौसम है और गर्मा गर्म इस रोल को बनाओगे ना तो पूरी फैमिली को इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। देखिए दूसरा बैच भी मैंने फ्राई कर लिया है, इसे भी निकाल लेते हैं। देखिए आलू और चावल के Crispy रोल के साथ खाने के लिए यहाँ पर मैंने लहसुन और लाल मिर्च की तीखी चटनी बनाई हूँ। तो आप बच्चों को दे रहे हो तो टमाटर केचप के साथ भी दे सकते हो या फिर इस तरह से तीखी चटनी भी बना सकते हो। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है, और एक चम्मच नॉर्मल वाली लाल मिर्च और सात से आठ लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा नमक और एक छोटा सा टमाटर डालकर और पानी डालकर पीस ली हूँ। तो ये स्पाइसी चटनी हमारी तैयार है। तो आप ये रोल के साथ खा सकते हो या फिर बच्चों के लिए या आपको भी टमाटर केचप के साथ खाना हो तो टमाटर केचप के साथ भी खा सकते हो। तो चलिए रोल को डिश आउट कर लेते हैं। आज के Crispy करारे AlooRoll की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदार में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर दे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।